देख, अपन ने जीवन में एक चीज सीखी, जब अपन खेलते हैं तो या तो अपन हारते या अपन जीतते हैं।
जितने भी ये लोग यूट्यूब पर अनाउंस कर रहे हैं ना, हम खेलेंगे AMATEUR OLYMPIA, हम खेलेंगे AMATEUR OLYMPIA, जीतना तुम्हारा भाई है, तो फालतू में अपना टाइम वेस्ट मत करो, समझ आई? जीतना तुम्हारा भाई है इस साल का AMATEUR OLYMPIA, तो रहने दो।
अच्छा जी, मैंने एक वीडियो कवर करनी थी इस एथलीट पे जिसका नाम है ABHISHEK YADAV। बिकॉज आईजी पे अगर आप इनके स्टैट्स देखें सो 24 साल की उम्र में शेरू क्लासिक 2019 में थर्ड प्लेस, AMATEUR OLYMPIA 2018 में मेडल मेंशन है, यानी अराउंड टॉप 5 में तो होगा। और physique wise he is literally a specimen of a man. और मज़े की बात यह कि ये compete कर रहे हैं AMATEUR OLYMPIA में, ये वही प्लेटफॉर्म है जहां पे rohit khatri भी compete कर रहे हैं। हालांकि मैंने इस चीज़ को बहुत ही ज़्यादा एडवोकेट किया है कि कभी भी लाइफ में आप अपने आप को किसी से कंपेयर ना करें, बिकॉज आप उस वे में कभी ग्रेटफुल ज़िंदगी नहीं जी पाएंगे। इनफैक्ट मैं हमेशा कहता हूं कि you always have to be a better version of yourself. लेकिन for the sake of this video we are doing a comparison because दोनों जो एथलीट्स हैं वो सिमिलर प्लेटफॉर्म पे compete कर रहे हैं। So of course I would say why not. Rohit Khatri की जहां तक बात है, हम इन्हें ऑलरेडी AMATEUR OLYMPIA के रिस्पेक्ट से कवर कर चुके हैं। So let's now look at how ABHISHEK YADAV looks and let's see how well he has progressed over the years. So 2014 में अभिषेक कुछ ऐसा दिखता था, literally I would say skinny to bones, malnourished, versus 2018 में ही लुक्स इंप्रेसिव। इवन अगर आप पुरानी फोटोज भी देखें सो महज एक दो साल की ट्रेनिंग के बाद, स्पेशली प्रॉपर ट्रेनिंग, आपका अपना nutrition ठीक हो, सो एक साल में अभिषेक स्किनी से इस शेप में आ गया। और फिर 6 महीने बाद that is how well this guy looks. यानी 2014 में जो लड़का एकदम स्किनी दिखता था वही लड़का 2 साल बाद कंप्लीटली चेंज हो गया। बहुत सारे लोग शायद ये सोचें कि महज एक दो साइकिल्स के बाद ऐसी फिजिक बन जाती है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। लेकिन अगर आप मुझसे पूछें so this is purely genetics, because मैंने बहुत लोग ऐसे देखे हैं जो even after number of cycles ये फिजिक अचीव नहीं कर पाते, क्योंकि उनको ये बताया गया है कि bodybuilding is only only and only about anabolics and PEDs. जबकि देखें ऐसा हरगिज नहीं है। मैं आपको मिसाल देके समझाता हूं। लेट से आपने लिए दो लोग, ठीक है, दोनों को आपने सेम साइकिल दी। लेट से एक को आपने दिया 250 milligrams of testosterone a week, दूसरे को भी आपने दिया 250 milligrams of testosterone a week, जिसकी वजह से क्या होगा, इन दोनों की बॉडीज में फ्री बायो अवेलेबल टेस्टोस्टेरोन की क्वांटिटी बढ़ जाएगी, जो कि ऑफ कोर्स ब्लड वर्क से भी पता आप कर सकते हैं।
जिसका क्या मतलब है कि अगर आपकी बॉडी में फ्री सर्कुलेटिंग टी है, सो इसका मतलब ये कि ये एस एच बी जी से बाइंड नहीं होगा। जब ये एस एच बी जी से बाइंड नहीं होगा, एज अ रिजल्ट फिर क्या होगा, यानी more and more bioavailable testosterone आपकी बॉडी में है जिससे आप मसल ग्रोथ कर सकते हैं। अब जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूं थोड़ा सा गौर से सुनना। देखें, अगर, अगर आपकी बॉडी में जो फ्री टेस्टोस्टेरोन है, फ्री बायो अवेलेबल टेस्टोस्टेरोन, वो जब जाके बाइंड होता है, अटैच होता है विद द एंड्रोजन रिसेप्टर, इस नतीजे में क्या होता है कि there is a gene expression जिसकी वजह से आपकी बॉडी ग्रो करती है, muscle development, muscle protein synthesis आपकी बॉडी में होता है। ठीक है, कब? जब फ्री टी बाइंड होगा किससे? एंड्रोजन रिसेप्टर। ठीक है, this is like a pretty normal thing. जिसका मतलब यह हुआ कि जितना बायो अवेलेबल टी आपके जीन एक्सप्रेशन के थ्रू आपके ए आर यानी एंड्रोजन रिसेप्टर से बाइंड होगा, उतना ही मसल आप ग्रो करोगे। ठीक है जी। लेकिन अगर मैं आपको ये कहूं कि ड्यू टू बैड जेनेटिक्स आपकी बॉडी में optimum amounts of androgen receptor ही नहीं है, जिसकी वजह से आपकी बॉडी मसल्स ग्रो नहीं कर पा रही, तब क्या करोगे? यानी बिसाइड्स द फैक्ट कि दो लोगों को आपने सिमिलर साइकिल दी, similar doses the, but because of the worst expression of A R due to bad genetics whatever, एक हो सकता है बेहतर ग्रो कर रहा हो, दूसरा बेहतर ग्रो ना कर रहा हो। सो, यही चीज आपको समझने की जरूरत है कि इवन अगर दो लोग सेम साइकिल पे भी हों, क्यों ऐसा होता है कि सबके रिजल्ट्स डिफरेंट आते हैं? That is the main freaking reason. So yes, I would agree कि bodybuilding is a sport of anabolics, of course, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन it is just one part, it is just one thing, however it is not the only thing. So सिर्फ ये कह के बच जाना कि ये तो स्टेरॉइड्स का कमाल है और स्टेरॉइड्स लेके ऐसी बॉडी बहुत आसानी से बनाई जा सकती है, सिर्फ इससे बात नहीं बनेगी। जस्ट बिकॉज आपकी बॉडी में फ्री बायो अवेलेबल टेस्टोस्टेरोन की अमाउंट ज्यादा है, यस वो आपको हेल्प जरूर करेगा ज्यादा से ज्यादा मसल ग्रो करने में, लेकिन अगर आपको ये लगता है कि आपकी बॉडी भी ठीक उसी तरह से रिस्पॉन्ड करेगी जैसे कि दूसरे की कर रही है, बेहतर कर रही है, बहुत अच्छे तरीके से कर रही है, सो ये ख्याल आप लोग अपने जहनों से निकाल दें। अच्छा, फिर 2017 से ही अभिषेक ने कंपीट करना भी शुरू कर दिया था और लिटरली 3 सालों में that is how he looks, kept delts, vascular arms, visible obliques and an impressive midsection, I should say. Even अगर आप ab inserts देखें, so they are freakingly blessed. बहुत से लोग ये पूछते हैं कि जी ऐसे एब्स बनाने का क्या राज है, या फिर कौन सी एक्सरसाइजेज या फिर कौन सी ऐसी ट्रेनिंग स्प्लिट फॉलो करनी चाहिए जिससे आप ऐसे एब्स अचीव कर सकते हैं। So for your information, this is purely genetics because ये बनावट ही अलग है। आई होप आप लोगों ने सर्जी कॉन्स्टेंस के एब्स देखे होंगे, they are literally a kind of its own. Similarly आप लिजार एंजेलोफ को देखें, so this is again insane abs genetics. So ये सोचना कि महज डायूरेटिक्स के बाद और लो बॉडी फैट पे आने के बाद आपके एब्स भी बिल्कुल ऐसी दिखेंगे, दिस इज अटर स्टूपिडिटी।
एनी हाउ, उसके बाद जैसे जैसे टाइम गुजरा अभिषेक बेहतर से बेहतर होता गया और बड़े bodybuilding शोज में भी compete करने लगा। Just look at the difference in 10 years. This is 10 year transformation challenge जो कुछ टाइम पहले पॉपुलर हुआ था। उसके बाद जुलाई 2019 यहाँ मेंशन है 3 days left for IFBB Pro Portugal, यानी इंटरनेशनल इवेंट्स का भी एक्सटेंसिव एक्सपोजर है। Even standing besides Manoj Patil, of course Manoj is way more experience, but ऐसा हरगिज नहीं है कि he is looking way off. Still अपनी एज और एक्सपीरियंस के हिसाब से he looks impressive and competitive. Even his mother I believe is a power lifter. So ऐसा कैसे हो सकता है कि आप गिफ्टेड ना हो, especially when your parents have been engaged in similar sports as well. Of course not bodybuilding but powerlifting. So this is I would consider as a validation of having good genetics. Of course वक्त के साथ साथ जिस रेट से अभिषेक ने ग्रो किया है, स्पेशली मेजर शोज में compete करना, सो जाहिर है इसके नेडी स्टेटस का सवाल करना is stupidity. And this is how he looks right now. And let's now compare Abhishek with Rohit. So ये है अगस्त 2021। Rohit बहुत लीन है, full six pack abs, vascularity भी है एंड लुक्स अमेजिंग। वर्सेस ये फोटो है फैब 2020 की और आप क्लियरली डिफरेंस देख सकते हैं, specially in size. There is I would say a dramatic difference. Abhishek का जो सबसे बड़ा एडवांटेज है वो है उसके shoulders. I would say they are pretty broad. Versus Rohit के केस में ये चीज लैक करती है। ऑफ कोर्स दोनों एथलीट्स अपने पीक वीक में इस वक्त नहीं है, बट स्टिल डिफरेंस देखा जा सकता है। Rohit के इस पोस्ट को अगर आप कंपेयर करें अभिषेक के इस पोस्ट से, सो बज़ाहिर आप कह सकते हो कि टक्कर का मुकाबला है, but still I would say Abhishek is way more heavy in terms of size. इसके अलावा और दूसरे कंपैरिजन फोटोज में ये देखा जा सकता है क्लियरली कि Abhishek has a clear lead. Even ये फोटो ऑलमोस्ट 2 साल पुरानी है, जबकि Rohit की ये फोटो को सिर्फ 2 महीने हुए हैं, but still you can see the difference. So I personally think कि there is no comparison, क्योंकि देखें आईजी फोटोज में आप एक खास एंगल से एक खास पोज में बड़े और इंप्रेसिव तो दिख जाते हैं और लोगों को ये लगता है कि आप काफी मैसिव हो गए हैं, लेकिन जब आप स्टेज कंपीट करते हैं so this is a completely different ball game. I don't think कि Rohit के पास स्टेज कंपीट करने का एक्सपीरियंस है, वर्सेस जब आप अभिषेक की बात करते हैं so indeed he has pretty good experience. So overall Abhishek has a win for sure. और देखो इसमें कोई बुरा मानने वाली बात नहीं, ये लिटरली प्रैक्टिकल स्टफ है, समझने वाली चीजें होती हैं। जैसे कि अगर आप एक्सपीरियंस की बात करें सो ऑफ कोर्स स्टेज पे compete करने का एक्सपीरियंस अभिषेक का काफी ज्यादा है। और जैसे कि हमने कहा कि जी bodybuilding is a sport of genetics and in fact performance enhancing drugs, so मुझे नहीं पता आप में से कितने लोगों ने जो लास्ट वीक ओलंपिया हुआ है वो देखा है।
उसमें क्या हुआ है? अगर आपने उसका 212 डिवीजन देखा है सो उसमें शॉन क्लैरिडा जो कि लास्ट ईयर मिस्टर ओलंपिया थे 212 डिवीजन के, ये फुटेज है इस साल ओलंपिया की जो कि लास्ट वीक में हुआ। आप मुझे ये बताओ कि क्या कमी है इस बंदे में? Size, conditioning, symmetry, aesthetics, this guy is literally bang on in every freaking thing, but still इस साल शॉन अपने टाइटल को डिफेंड नहीं कर पाया। क्यों? बिकॉज ये जब खड़े हुए अपने से बेहतर जेनेटिक्स वाले एथलीट के सामने, so he was literally a genetic phenom. आप कितनी ही मेहनत क्यों ना कर लो, जेनेटिक्स का मुकाबला नहीं कर सकते। और यही वजह है कि डेरिक ने इस साल का 212 कैटेगरी डिवीजन जीता। आप ये भी नहीं कह सकते कि शॉन एक्सपीरियंस में डेरिक से कम था या फिर उसने हार्ड वर्क बहुत कम करी या फिर उसकी सिमेट्री आउट थी। नहीं, ऐसा हरगिज नहीं है। शॉन ओवर 50 शोज में कंपीट कर चुका है और इसको प्रो कार्ड 2012 में मिला था, वर्सेस डेरिक ने अपना प्रो कार्ड 2017 में जीता। और अगर मैं सिर्फ एज वाइज या इनफैक्ट एक्सपीरियंस वाइज भी अगर आप कंपेयर करो, सो डेरिक शॉन से ऑलमोस्ट 10 साल छोटा है, बट स्टिल उसने शॉन को बहुत इजीली बीट कर दिया। और ये वही शॉन है जिसने पिछले साल 212 डिवीजन जीता था। यानी कम एज और कम एक्सपीरियंस होने के बावजूद डेरिक ने शॉन को इजीली डिफीट कर दिया। Why? Because of genetics. So लोगों को क्या करना चाहिए? Should they stop competing? So the answer is of course not. पहली चीज, आपको ये पता कैसे चलेगा कि आपके अच्छे या बुरे जेनेटिक्स हैं? इवन जब मैं शॉन की बात करूं तो उसने अपना पहला ओलंपिया जीता लास्ट ईयर, सो उसके ओलंपिया विनिंग जेनेटिक्स हैं, उसको ये पता करने में ओवर 50 शोज लग गए, यानी ओवर डेकेड्स उस बंदे को लग गए जस्ट टू फिगर आउट कि उसके बेहतरीन जेनेटिक्स हैं। यानी अब ये सवाल इससे ये उठता है कि आपको अक्सर लोग पूछते हैं ना जी कमेंट्स में कि हमें कैसे पता चलेगा हमारे अच्छे या बुरे जेनेटिक्स हैं। सर आप सालों सालों ट्रेनिंग करें, अच्छा nutrition रखें, अच्छे supplements लें, आपको पता चल जाएगा आपके जेनेटिक्स हैं या नहीं है। हमें this is like pretty common sense stuff, कोई केमिकल फॉर्मूला नहीं है कि आप क्रंच इन करोगे अपनी वैल्यूज और वो आपको बता देगा। अक्सर लोग इनफैक्ट कहते हैं कि जी रॉनी कोलमैन, रॉनी कोलमैन था because of drugs, because of heavy duty androgen exposure वो रॉनी कोलमैन बना। यस, पार्शियली मैं इस चीज से अग्री करूंगा कि bodybuilding में इन चीजों के बगैर आपका गुजारा नहीं है, लेकिन अगर आप रियलिटी समझें, इवन अगर आप रॉनी को back in I think nineties, somewhere in nineties, जब वो इनफैक्ट नैडी था, अगर आप उसे लिटरली आज देख लो, कोई यकीन भी नहीं करेगा कि वो नैडी था। So did only PEDs make Ronnie Coleman? No. पहली चीज elite level, insane 1 in a billion genetics, I would say, literally 1 in a billion genetics.
On the top of that years of training, on the top of that very strict nutrition, supplementation, anabolics, and then you become Ronnie Coleman. यानी अगर आप हर वो चीज कर लो जो वो करता था, but if you don't have those freaky one in a billion genetics, literally कोई फायदा नहीं है। सो आज से ये चीज अपने साथ आप लोग बांध लें। So to wrap this video up, देखें experience wise I would say ABHISHEK YADAV का काफी एक्सटेंसिव एक्सपीरियंस है, not only locally but internationally as well. इसी तरीके से अगर मैं जेनेटिक्स वाइज बात करूं, so I think he has a much more lead. इसके अलावा ओवरऑल आई वुड से कि there is no comparison at the moment, क्योंकि अभिषेक काफी सालों से कंपीट करता हुआ उस माइंडसेट के साथ वो चलता हुआ आ रहा है, जबकि Rohit का इस लेवल का जो कंपटीशन है वो फर्स्ट टाइम है। So I think there is no comparison at the moment. लेकिन हाँ, अगर Rohit कंपेटिटिवली इस चीज को परस्यू करता है for some years, then I would say कि यस, कुछ ना कुछ कंपैरिजन वहां पे बनेगा। But for the sake of this video I think there is for sure, और ये चीज आप लोग इनफैक्ट जानते हैं कि ABHISHEK YADAV is going to beat rohit khatri just like that. और वैसे मैंने दूसरे एथलीट्स को नहीं देखा, but this is my guess कि मे बी, मे बी ABHISHEK YADAV अपनी कैटेगरी में आई थिंक टॉप 3 में होगा। If you find this video helpful, make sure you let me know by leaving a comment and a thumbs up below. See you guys.